नमस्कार दोस्तों पंचांग के अनुसार 10 जून 2021 को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है जून का महिना ग्रहों के राशी परिवर्तन और सूर्य ग्रहन की घटना के कारण विशेश है जून मंध में मंगल, शुक्र और सूर्य ग्रह का राशी परिवर्तन हो रहा है वही शनी के बाद बूध और गुरु वक्री हो रहे है दस जून को लगने वाले सूर्य ग्रहन को रिंग ओफ फायर भी कहा जा रहा है जब चंद्रमा, पृत्वी और सूर्य की बीच आता है तो ये अध्भूत नजारा देखने को मिलता है इस ग्रहन को कंकन रूप यानि खंडग्रास भी कहा जा रहा है लेकिन दोस्तो ग्रीन लेंड में ही कंकना कृती सूर्य ग्रहन या फिर हम कह सकते हैं रिंग ओफ फायर का नजारा जो है वो सिर्फ ग्रीन लेंड में ही दिखने वाला है दोस्तो इस जून महिने में मंगल ग्रह, सूर्य और शुक्र ग्रह का राशी परिवर्तन होने जा रहा है इसके साथ ही बूध गुरू वक्री हो रहे है वक्री अवस्था में ग्रहों का प्रभाव कम हो जाता है शनी पहले से ही मकर राशी में वक्री है ऐसे में शनी को भी जोड लिया जाए तो जून माह में तीन ग्रह वक्री होने जा रहे है दोस्तो जानते हैं सूर्य ग्रहन का समय सूर्य ग्रहन 10 जुन गुरुवार को जेस्ट मास की कुरुष्ण पक्ष की अमावस्या की तिथी को लग रहा है इस दिन शनी जैन्ती भी है और वट सावित्री भी इस दिन मनाई जाएगी दोस्तो साल का दूसरा सूर्य ग्रहन जो लगेगा वो 4 दिसंबर 2021 को लगेगा और वो आखरी सूर्य ग्रहन होगा 2021 का साल का पहला सूर्य ग्रहन जो अब लग रहा है वो रुषव राशी में लग रहा है इसलिए रुशव राशी वालों को विशे सावधानी बरत्न की जरूरत है दोस्तो ये सुर्य ग्रहन भारत सहीत कई अन्य देशों में दिखाई देने वाला है भारत में इस ग्रहन को सिर्फ आंशिक रूप से ही देखा जाएगा लेकिन कनाड़ा, रशिया, ग्रेन लैंड, यूरोब और एशिया और उत्तरी अमेरिका में सुर्य ग्रहन को पूर्ण रूप से देखा जा सकेगा ग्रेन लैंड में तो रिंग ओफ फायर का नजारा भी देखने को मिलेगा दोस्तो सुर्य ग्रहन का समय जो है वो दो पहर एक बचकर 42 मिनिट से जी हाँ दो पहर एक बचकर 42 मिनिट में शुरू होगा और शाम के 6 बचकर 41 मिनिट तक सुर्य ग्रहन रहने वाला है दोस्तो ये सूर्य ग्रहन साल का प्रथम सूर्य ग्रहन है और ये आंशीक रूप से ही देखा जाएगा इस कारण भारत में सूतक के नियम लागू नहीं होंगे सूतक काल में शुब और मांगलिक कारिय नहीं किये जाते है जब पूर्ण सुर्य ग्रहन होता है तो ग्रहन आरंभ होने से 12 गंटे पूर्व सुतकाल आरंभ हो जाता है आशिक होने के कारण मंदिरों के कपाढ़ भी इस समय में खुले ही रहेंगे बंद नहीं रहेंगे दोस्तो आगे जानते हैं चार राशियों के लिए ये ग्रहन अशूब रहने वाला है कोन सी है वो चार राशिया और कैसा रहेगा उन पर सुर्य ग्रहन का प्रभाव तो चलिए आगे देखते हैं दोस्तो ग्रिगेरियन केलेंडर के अनुसार जेश्ट की अमावस्याति थी दस जुन को पड़ेगी यहाँ पहला सुर्य ग्रहन होगा जोतिश विज्ञान के अनुसार सुर्य ग्रहन का शूभ और अशूभ प्रभाव सभी राशियों पर अलग-अलग पड़ता है आईए जा करेंगे सबसे पहली राशि है रूशभ राशि दोस्तो ये सूर्य ग्रहन रूशभ राशी में ही लगने जा रहा है इसलिए इस राशिके जातकों को इस ग्रहन के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए WISHESH धान रखना होगा जी हां यह ग्रहन रुशभ राशी के लिए अशुब रहने वाला है और इससे बचना आपके लिए ज़रूरी रहेगा इस राशी के जातकों को सेहत से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है धन की हानी हो सकती है इसलिए ऐसे जातकों को कोई भी लेंदेन या खर्च बहुत ही सोच समझ कर करना चाहिए दोस् को व्यापार में नुकसान होने की संभावना रहेगी आर्थिक समस्याओं आ सकती है इस दिन इसलिए किसी प्रकार का लेंदेन ना करें जी हां अधिक मेहनत करने के बाद ही सफलता इस समय में आपको मिल सकती है चलिए जानके है अगली राशी के बारे में यानी तुला रा है इस सुर्य ग्रहन की वज़े से परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है ऐसे दातकों को व्यापार और नोकरी में नुकसान भी उठाना पड़ सकता है मन शांत रहेगा दामपत्य जीवन में तनाव होने की भी संभावना है अच्छा होगा कि जीवन साथी के साथ समय बिताए जी हाँ और अगर कहीं भी तान तनाव कहीं भी जगड़ा होता दिखे या किसी भी प्रकार का तनाव पैदा हो तो शांत रहने की कोशिस जरूर करे दोस्तों चलिए अब जानते हैं मकर राशी के बारे में यह सुर्य ग्रहान मकर राशी के लिए भी अशुभी रह इस दोरान इन्हें सावधान रहना होगा सेहत और व्यापार के लिए मकर राशी के जातकों के लिए यह सूर्य ग्रहन उचित नहीं है जी हाँ आपको आपकी सेहत का भी ख्याल रखना होगा और व्यापार में भी किसी प्रकार का लेंदे ना करे थोड़ी सावधानी इस समय म रहेगी तो दोस्तों ये था 2021 का पहला सूर्य ग्रहन जो चार राशियों पर अशूब प्रभाव डालने वाला है दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है। और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़ हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो रही है, लेकिन हम इन चीजों पर ध्यान नहीं देते, तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान देना जरूरी है और वो चीजे अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उध कही भी उतार देते हैं, तो ये अशुब होता है, क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है, इससे उन्नती में बाधा आती है, इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जग्यपर ठीक प्रकार से रखे, दोस्तों काफी लोगों को इस तरे की आदत होती है, कही से भी बाहर से आते हैं, कही भी जूते चपल फेक देते हैं, कही पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डॉर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्लि उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारे जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जग साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चछत के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चछत के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चछत के उपर कबार जमा दिखता है जी लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती हैं। इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखें। जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है। जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीज़े कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजओं का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल श इससे सकारत्मक उरजा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उरजा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साफ सुत्रा रखे कम से गम एक महीने में अपने घर के हर कोने की साफ सपाई जरूर करे जी हाँ वैसे तो एक हपते में साफ सपाई करनी ही चाहिए लेकिन ना हो सके तो एक महिने में तो आपको घर पूरी तरे से साफ करना चाहिए और मकडी के जालों को खास करके अपने घर में बिलकुल भी पना ना दे दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साफ सुत्रा रखे मुख्य दार मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे है उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पाते, साफ नहीं रख पाते, उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे ढूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हम में समझ में आजाता है कि यह तस्वीर negativity दर्शार ही है इस तरह की तस्वीर भी आपको को रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घ वीडियो को अपनी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना बुलें पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद